नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे lot size के बारे में कि lot size कितना है और हर स्टॉक या निफ्टी या बैंक निफ्टी का अलग अलग स्टॉक है। जैसे मान लीजिए ये निफ्टी हो गया, ये बैंक निफ्टी हो गया, ये अदर कोई स्टॉक है, तो इनके lot size या क्वांटिटी के बारे में बात करते हैं। तो अभी हम आए हुए हैं ग्रो एप्लीकेशन की वेबसाइट पे, यहाँ पे क्लिक करते हैं ये निफ्टी पे। तो निफ्टी पे देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन चेन दिया हुआ है, या तो यहाँ क्लिक कर लीजिए या नीचे F&O दिया होगा, F future and option, इसके कॉल और पुट नीचे दिए हुए हैं और साइड में भी दिया गया है। तो ये 18,800 की कॉल दी हुई है। तो इसी को देख लेते हैं क्योंकि सभी का lot size तो एक ही रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि लोट ऑफ 50, यहाँ पे 50 के लोट में ही खरीद सकते हैं और 50 के लोट में ही बेच सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मान लीजिए इसको बढ़ाना चाह रहे हैं, हम 25 लोट करना चाह रहे हैं, कम करना चाह रहे हैं, 25 लोट करना चाहते हैं, 25 के लोट में हम खरीद नहीं सकते इसको। अब जैसे मान लीजिए इसको बढ़ा रहे हैं तो 75 नहीं होगा, ये 75 नहीं खरीद सकते, इसको 50 के मल्टीपल में ही खरीद सकते हैं। 100, 50, 150, 200, 500, जितने भी 50 के मल्टीपल होंगे उनमें हम ये खरीद सकते हैं। बाकी हम जैसे 75 क्वान्टिटी खरीदना चाहें निफ्टी में तो 75 क्वांटिटी नहीं खरीद सकते, ये 50 के लोट में ही खरीद सकते हैं। अब इसका मतलब है कि मान लीजिए 50 की क्वांटिटी हो गई हमारी, एक लोट का मतलब होता है 50 क्वांटिटी। अब जैसे मान लीजिए 114 रुपये चल रहा है तो 113 रुपये आएगा तो हमारा लॉस 50 रुपये लॉस हो जाएगा। अगर 114 चल रहा है और 115 हो गया तो हमारा 50 का प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये lot size मैटर करता है इसमें। अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में कि बैंक निफ्टी में lot size का क्या कितना है। अभी हम आ गए हैं बैंक निफ्टी की, ये 22 जून की 43,700 की पुट दी हुई है। तो बैंक निफ्टी में देख सकते हैं यहाँ पे कि ये जैसे मान लीजिए बैंक निफ्टी खोल लिया, ये बैंक निफ्टी रहा। अब बैंक निफ्टी के जैसे मान लीजिए कितना भी ये कॉल है, ये 43,400 का कॉल है, तो इसके में देख सकते हैं कि लोट ऑफ 25 है, इसमें 25 के लोट में ही खरीद सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक क्वांटिटी, दो क्वांटिटी, 10 क्वांटिटी नहीं खरीद सकते हैं, इसमें 25 के lot size में ही खरीदना पड़ता है। जैसे मान लीजिए हम 20 खरीदना चाहे तो 20 नहीं खरीद सकते, इसको कम करना चाहिए तो कम होगा नहीं, इसको 50 कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए 40 नहीं कर सकते, बढ़ाना चाहते हैं तो 25 के मल्टीपल में ही बढ़ेगा, 25, 75, 100, 125, 150, 175, 200, इस टाइप से ही बढ़ेगा। ये हो गई बात बैंक निफ्टी की। अब हम बात कर लेते हैं एक बार फिन निफ्टी की कि फिन निफ्टी में भी lot size कितने का है। तो जैसे कोई भी फिन निफ्टी का ऑप्शन चेन है तो इसमें देख सकते हैं कि कोई से भी कहीं भी क्लिक कर लें, फिन निफ्टी 20 जून 19,200 की कॉल है ये। तो इसका lot size देख सकते हैं आप, लोट ऑफ 40, यानी 40 के लोट में खरीद सकते हैं इसको, ना बढ़ा सकते हैं ना कम कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए 40 के मल्टीपल में बढ़ा तो सकते हैं, 40, 80, 120, 160, 200, इस टाइप से बढ़ा सकते हैं। ये बात होगी फिन निफ्टी की। अब हम बात करते हैं जैसे मान लीजिए कोई अदर स्टॉक है तो स्टॉक के बारे में बात करते हैं। तो अभी ये स्टॉक है HDFC life insurance का। यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन चेन दिया हुआ है और नीचे भी F&O दिया हुआ है। तो या तो आप ऑप्शन चेन पे क्लिक कर लीजिए या नीचे F&O पे क्लिक कर लीजिए, एक ही बात होगी। अब यहाँ पे मान लीजिए ये कोई सा भी प्राइस चल रहा है तो इसके क्लिक कर लेते हैं। अब इसमें देख सकते हैं कि लोट ऑफ 1100, यानी 1100 के लोट में ये खरीदा जाएगा। मतलब एक लोट की वैल्यू होगी इसकी 1100, ना तो 1100 से कम होगा, ना 1200 होगा, ना 1300 होगा। ये 1100 के मल्टीपल में ज़रूर खरीद सकते हैं, यानी दो लोट खरीदेंगे तो 2200 हो गया, तीन लोट खरीदेंगे तो 3300 रुपये होगा। ये इस स्टॉक का सबका अलग अलग होता है, कोई फिक्स नहीं होता कि HDFC life में 1100 है तो SBI life में 1100 होगा या HDFC bank में 1100 होगा, सबका अलग अलग है। अभी हम एक और स्टॉक देख लेते हैं, अडानी इंटरप्राइजेज। यहाँ पे ऑप्शन चेन पे क्लिक करेंगे तो ये कोई सा भी मान लीजिए ये सेलेक्ट कर लेते हैं। अब इसमें देख सकते हैं कि लोट ऑफ 250, यानी 250 के मल्टीपल में खरीद सकते हैं। इसका lot size की वैल्यू है 250, HDFC life की 1100 रुपये थी तो इसकी 250 रुपये है। ये 250 के मल्टीपल में जितने चाहे खरीद सकते हैं। अब हम एक स्टॉक की बात और कर लेते हैं कि जैसे मान लीजिए अडानी पावर है, तो अडानी पावर में यहाँ पे ना ऑप्शन चेन दिया गया है और नीचे F&O भी नहीं दिया गया है, तो इसका lot size क्या है? तो इसमें हम केवल कैश में खरीद सकते हैं, F&O में नहीं खरीद सकते। फ्यूचर एंड ऑप्शन में इसको खरीद या बेच नहीं सकते हैं, क्योंकि इसमें NSE या BSE ने अब अभी तक अलाउ नहीं किया है कि इसमें फ्यूचर एंड ऑप्शन हो। तो इसका तो मान लीजिए एक क्वांटिटी खरीदना हो तो स्टॉक में तो डायरेक्ट एक क्वांटिटी खरीद सकते हैं, 100 खरीदना हो तो 100 खरीद सकते हैं, 1000 खरीदना हो तो 1000 खरीद सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जितनी वैल्यू कैश में तो जितनी वैल्यू डाल सकते हैं उतनी डाल सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन निफ्टी और bank nifty, फिन निफ्टी और कई में जैसे स्टॉक है तो उनमें ये दिया हुआ आता है कि मान लीजिए दिया हुआ होता है कि इनमें F&O चालू है या F&O activate है, तो उसमें फ्यूचर एंड ऑप्शन कर सकते हैं। जैसे एवेन्यू सुपरमार्ट ले लेते हैं, यानी इसमें भी देख सकते हैं आप कि ये बहुत वोलेटाइल है, इसमें लिए फ्यूचर एंड ऑप्शन इसमें ऑप्शन भी नहीं दिया गया है, तो इसकी क्वांटिटी तो केस में होगी, पूर्व वैल्यू देनी पड़ेगी 4085 रुपये। इसके अलावा भी हमारे पास और भी स्टॉक है, एक दो स्टॉक और देख लेते हैं। जैसे ICICI prudential है, तो इसमें देख सकते हैं कि फ्यूचर एंड ऑप्शन है, क्योंकि ऑप्शन चेन दी हुई है और नीचे F&O दिया हुआ है। F&O मतलब ये फ्यूचर एंड ऑप्शन ही होता है, तो ओपन इंटरेस्ट ये सब दिया हुआ है, तो इसके क्लिक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे देख सकते हैं लोट ऑफ 1500, यानी 1500 के लोट में खरीद सकते हैं इसको आप। तो ये lot size सबका अलग अलग होता है। अगर आपको ये वीडियो में कोई कन्फ्यूजन रही है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यही हमारा मकसद था कि आपको कन्फ्यूजन नहीं रहे। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.